हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो गाइस आज मैं आपके साथ एक और होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। तो गाइस आज जो मैं होम रेमेडी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है एक फेस मास्क, या फिर हम इसे एक फेस पैक बोल सकते हैं। तो गाइस ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए। अगर आप मेरी पहली फेस पैक्स की वीडियोस नहीं देखी तो उनकी प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर लेना। अगर आप PRODUCT REVIEWS में से किसी प्रोडक्ट का रिव्यू देखना चाहते हैं तो मैंने वो भी काफ़ी सारे अपलोड किए हैं अपने चैनल पे, आप उनकी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। मैं आपको उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी। तो गाइस आज हम बात कर रहे हैं एक फेस मास्क या फिर एक फेस पैक की, हम इसे कुछ भी बोल सकते हैं। जो आज मैं फेस मास्क आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है पालक के साथ हम बनाएंगे। पालक जो है वो सर्दियों में हमारे घर पर होती है, हम काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं इसे खाने में। गाइस हम जब खाने में इस पालक को यूज़ करते हैं उसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स होते हैं। हमारी आँखों के लिए पालक बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो इसके साथ साथ अगर हम इसे अपने फेस पर लगाते हैं तो हमारी ब्यूटी को बढ़ाने में और हमारी फेस को ग्लोइंग बनाने में हमारी हेल्प करती है पालक। तो आज जो मैं मास्क बनाने जा रही हूँ वो इसी पे बेस्ड है कि हम हमारी स्किन से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होंगी जो इस फेस पैक को या इस फेस मास्क को यूज़ करने से दूर होंगी। तो गाइस पालक जो होती है वो आ, हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है, मैंने आपको पहले ही बता दिया, क्योंकि इसमें होता है vitamin A, vitamin E, iron, magnesium and fibre, जो हमारी स्किन के लिए अच्छा होता है। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं हम आज का फेस पैक बनाना। तो गाइस यहाँ पे मैंने चार से पाँच पत्ते पालक के लिए हैं और अब हमें क्या करना है, इसे मिक्सर जार में डालकर और इसमें हमें ऐड करना है तीन, दो से तीन चम्मच रोज़ वाटर। तो इसे हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। तो गाइस यहाँ पे मैंने पालक के पत्तों को ग्राइंड कर लिया है इसमें रोज़ वाटर ऐड करके। और अब हमें क्या करना है, इसे इसमें से इसका जो जूस है उसे अलग कर लेना है। तो यहाँ पे मैं इसे छान लूँगी और इसका जूस जो है वो अलग कर लूँगी। तो यहाँ पे गाइस अगर हम पालक को अपने फेस पर यूज़ करते हैं तो इसके साथ क्या होगा, जो भी हमारे फेस पर दाग धब्बे होंगे वो दूर होंगे। किसी को झुर्रियों की प्रॉब्लम है या फिर फाइन लाइंस की प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम से अगर आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप ज़रूर अपने फेस पर पालक को यूज़ करें। पालक को अगर आप यूज़ करेंगे ना तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। और गाइस, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो गाइस, यहाँ पे मैंने सेकंड इंग्रेडिएंट ऐड किया है एक चम्मच बेसन। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपका पेस्ट थोड़ा सा पतला हो जाता है या फिर थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है तो आप इसमें अगर गाढ़ा हो जाता है तो आप थोड़ा सा पालक का जूस इसमें और ऐड कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा पतला हो रह जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन और ऐड कर सकते हैं। तो बेसन ऐड करने के बाद जो इसमें थर्ड इंग्रेडिएंट ऐड कर रही हूँ वो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ हल्की सी हल्दी, एक पिंच हल्दी की ऐड कर रही हूँ। तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करनी हल्दी। तो आपको हल्दी के बेनिफिट्स भी पता होंगे कि वो भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। तो गाइज़, इसके बाद जो हम इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड कर रहे हैं वो हम ले रहे हैं एक चम्मच हनी। तो वो भी हमारी स्किन के लिए अच्छा होता है, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है। तो इसके बाद गाइस हमें जो इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करना है वो हम इसमें ऐड करेंगे, हाफ चम्मच लेंगे हम लेमन जूस। तो उसके साथ हमारी स्किन जो है वो का कॉम्प्लेक्शन फेयर होगा एंड हमारी जो स्किन है इसमें अगर हम इस फेस पैक को गाइस यूज़ करते हैं ना तो इसके साथ क्या होगा, हमारी स्किन टाइट भी होगी। ये फेस पैक हमारी skin tightening, brightening and whitening तीनों का काम करेगा। तो ये बहुत ही अच्छा है। तो गाइस अगर आपको अप, आपका पेस्ट जो है थोड़ा सा पतला लगे तो आप इसमें थोड़ा सा और बेसन ऐड कर सकते हैं। तो अभी हमारा जो फेस पैक है वो बनकर तैयार हो चुका है और इसे हमें अपने फेस पर लगाना है और 15 से 20 मिनट तक हमें इसे ऐसे ही छोड़ देना है। और उसके बाद हमें इसे गुनगुने पानी से अपने फेस को वॉश कर लेना है। तो आप, आप आपको आपके फेस पे अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा अगर आप इसे यूज़ करते हैं, रेगुलर यूज़ करेंगे तो। आप इसे हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छा है ये फेस पैक हमारे अगर हम इसे यूज़ करते हैं तो। आप अभी मैं आपको अपने हाथ पर लगाकर दिखा रही हूँ कि आपको भी ऐसे ही अपने फेस पर अप्लाई करना है। और गाइस यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। Thank you friends.